So hello everyone, welcome to Engineers Career Point platform. My name is Gurvinder. So आज का जो मेरा वीडियो है वो हरियाणा एंड हिमाचल, हिमाचल में स्पेशली अभी जो जल शक्ति विभाग में 15 वैकेंसीज निकली हैं और हरियाणा के अंदर भी एक सौ बीस वैकेंसीज हैं असिस्टेंट इंजीनियर के लिए फॉर इरिगेशन डिपार्टमेंट। अब इसमें क्या है कि हरियाणा में तो चलो सेकंड स्टेज में है सब्जेक्टिव पेपर, डिस्क्रिप्टिव पेपर, और उन्होंने पिछली बार फेस भी किया था डिस्क्रिप्टिव पेपर जब पंचायत डिपार्टमेंट का हुआ था। लेकिन हिमाचल के लिए फर्स्ट टाइम होगा कि जिसमें डिस्क्रिप्टिव पेपर उनको फेस करना है, डिस्क्रिप्टिव। अब अभी तक हिमाचल के स्टूडेंट्स ने जो प्रिपरेशन किया होगा वो ऑब्जेक्टिव लेवल का किया होगा, जिसमें उन्होंने अपना जेई एग्जाम्स के लिए, एई एग्जाम्स के लिए, जैसे भी पीछे से जल शक्ति का भी होके हटा है ग्यारह वैकेंसीज के लिए, और उसके बाद आपका एसएससी जेई के लिए आप लोग तैयारी करते हैं और पब्लिक सेक्टर के लिए तैयारी करते हैं, जैसे एसजेवीएनएल हो गया जिसमें मेजोरिटी का जो रिक्रूटमेंट है वो हिमाचल के अंदर ही होता है। तो अब आप लोगों के लिए अब ये बहुत बड़ा एक चैलेंज है कि सब्जेक्टिव के लिए सर कैसे तैयारी किया जाए। तो आज का मेरा जो वीडियो है वो उसी चीज़ से रिलेटेड है कि इसमें डिफरेंस बताना आपको कि सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव के लिए आपको तैयारी कैसे करनी है, कहाँ पे डिफरेंस आएगा आप लोगों को, आ, वो मेरा आज का वीडियो है। अब इसको मैं तीन चार चीज़ों से तरीके से कवर करूंगा। पहले मैं आपको बता रहा हूं कि मेरा जिसमें जेनरिक रहेगा, मैं आपको बताऊंगा कि क्या अप्रोच आप लोगों को रखनी चाहिए सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव के लिए, और ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव में डिफरेंस क्या होता है जब आप क्वेश्चन सॉल्व करने लगते हैं या जब आप प्रिपरेशन करने लगते हैं। दूसरा, आ, हमारी जो Live classes चल रही हैं, कुछ डेमो क्लासेस, फ्री क्लासेस, जैसे हम लोगों ने बोला है कि हमारा अब जो फाउंडेशन बैच है ऑफलाइन का, उसी को ही हम लोग ऑनलाइन करते हैं और उसमें डिजिटल स्क्रीन लग गया है। उसमें भी आप लोग जो है अपना विद बेस्ट क्वालिटी इसी टाइप की डिजिटल स्क्रीन हमने क्लासरूम के अंदर लगाया, उसमें आप ले सकते हैं। और उसमें daily Vikram sir live class कर रहे हैं ओपन चैनल फ्लो की। उसके अंदर भी आज जो क्लास है आपका ओपन चैनल फ्लो के अंदर, उसमें ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों क्वेश्चन करवाएंगे। तीसरा जो है, हम लोग एक सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें सब्जेक्ट सब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। दो क्वेश्चन लिया करेंगे एक सब्जेक्ट के, एक टॉपिक के पर्टिकुलरली, एक एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन, एक आपका आ गया न्यूमेरिकल क्वेश्चन। उसके लिए भी जतिन सर ने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है, विक्रम सर ने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है, तो वो भी आप लोगों को मिलता रहेगा। देखो, मैं मेरा बोलने से कि मैं बताऊं कि सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव का पहला टॉपिक जो है कि कैसे इसको प्रिपरेशन करना है, क्या डिफरेंस है। देखो, ऑब्जेक्टिव में अप्रोच क्या रहती है कि आपको जस्ट आंसर आपको राइट निकालना होता है कि मेरा आंसर राइट क्या है, कि ऑप्शंस है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, ए बी सी डी में से कौन सा आंसर राइट है। उसको निकालने के बहुत सारे तरीके हैं। कभी रिकॉल हो गया, क्वेश्चन किया हो, थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ गया, रिकॉल करने का वहां पे ज्यादा रिक्वायरमेंट होता है, याद करने का इतना नहीं होता, रिकॉल करने का, क्योंकि कभी सुना हो इस केस में कितना डाटा होता है, रिकॉलिंग भी हो जाती है, याद तो रखना एक पार्ट है ही है।
दूसरा, न्यूमेरिकल पार्ट में भी कभी-कभी आप यूनिट्स देख के ही आंसर सॉल्व कर लेते हैं, आंसर निकाल लेते हैं। तो अलग-अलग तरीके से, मतलब वहाँ पे सिर्फ पर्पस जो है आप लोगों का सिर्फ आंसर राइट निकालना है। लेकिन जब हम डिस्क्रिप्टिव की बात करते हैं, सब्जेक्टिव की बात करते हैं, तो वहां पे दो, दो तरीके से आप लोगों का नॉलेज चेक होगा, दो तरीके से एग्जामिनर चेक करेगा आपके क्वेश्चन को। पहला कि आपने जो आंसर लिखा है वो सही लिखा है कि नहीं लिखा है। दूसरा, आपने जो आंसर लिखा है वो लिखा कैसे है, राइटिंग स्किल जिसमें हम बोलते हैं। अभी C G P D D M exam होके हटा है, तकरीबन चालीस हज़ार के आसपास बच्चों ने एग्जाम दिया है, वो नो सॉरी ट्वेंटी टू थाउजेंड बच्चों ने एग्जाम दिया था, क्योंकि साढ़े पाँच सौ वैकेंसी थी, ट्वेंटी टू टाइम्स उन्होंने बुलाया, बुलाया था, ट्वेंटी टाइम्स। तो उसमें योरपीडिया वाज द प्लेटफॉर्म जिसने ये module आपको प्रोवाइड किया था। तो उसमें डिस्क्रिप्टिव में हम लोगों ने प्रिपरेशन करवाया बच्चों का और हमें पता है। तो उसमें जो राइटिंग स्किल वाला जो एक पार्ट है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। दो चीजें, पहले आप लोगों को आंसर तो सही लिखना ही लिखना है यार, पहला पॉइंट तो ये है ही है, उसमें तो कोई दो राय है ही नहीं है। दूसरा, अब उसको लिखना कैसे है वो, वो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आपका एग्जामिनर को पेपर चेक कर रहा है ना, तो अगर आपने उसमें राइटिंग अच्छे से नहीं लिखा, अच्छे तरीके से पॉइंट्स की फॉर्म में, बुलेट्स की फॉर्म में, डायग्राम बना के, टेबल बना के, ये चीजें अगर आप नहीं यूज करोगे, यूज करोगे तो वो आपको अच्छे मार्क्स नहीं देगा। पहला पॉइंट, आंसर सही लिखना। दूसरा, कैसे लिखना। तो आप लोगों को क्या रखना है, अप्रोच बहुत सही तरीके से फॉलो करना है कि अगर आपको कोई थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछ रहा है तो पहले एक चीज का आंसर करो, फिर उसकी टाइप्स लिखो, अगर होता है नहीं होता उसके डायग्राम बनाओ, उसमें कुछ टेबल से रिलेटेड डाटा डालो, मतलब ब्यूटिफिकेशन होना बहुत ज्यादा जरूरी है उन चीज के अंदर। राइटिंग वो आपका स्किल चेक करेगा, तो कैसे लिख रहे हो ये बहुत ज्यादा मैटर करता है। अब मैंने बोल दिया, अब इसको एग्जाम्पल के साथ कैसे इसको प्रूव करना है कि एग्जाम्पल के साथ इसको कैसे करना है, विक्रम सर आज करेंगे लाइव क्लास के अंदर। इसके बाद एक सीरीज ऑफ वीडियोस भी हमने स्टार्ट कर देना है, जिसमें हम आपको दो दो क्वेश्चन हर सब्जेक्ट के आपको देते रहेंगे, जिससे आपको पता लग जाएगा कि आपको राइटिंग पार्ट में कैसे चीजें करनी है, Descriptive क्वेश्चन का आंसर लिखना कैसे है। Telegram चैनल पे, Engineers Career Point चैनल पे ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट का हमने Descriptive Questions Bank डाल दी है, स्पेशली civil ब्रांच के लिए, तो आप लोग वहां से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डला हुआ है, जहां से आप Engineers Career Point के Telegram चैनल पे डायरेक्टली पहुंच जाओगे। वहां पे उनकी डॉक्यूमेंट्स में जाके आप अपना सारे क्वेश्चन बैंक वहां से प्रिपेयर कर सकते हैं, क्योंकि आपको क्वेश्चंस का भी नीड होगा, क्योंकि आपको ये भी तो चाहिए ना कि मेरे को तैयारी, ठीक है तैयारी हो गया, किस टाइप के सर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्योंकि आप लोगों के लिए पहली बार है। हरियाणा वाला पेपर जरूर रेफर करिएगा, राइट। एसएससी जेई के भी आप सब्जेक्टिव क्वेश्चन रेफर कर सकते हैं, लेकिन हरियाणा ने जो पेपर पूछा वो एक अलग लेवल का पेपर था, उसमें एसएससी जेई, ईएससी, यूएससी कुछ काम नहीं आया, उन्होंने बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन डाले, पेपर क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं थे, पेपर डिफिकल्ट नहीं था, लेकिन बच्चे प्रिपेयर्ड नहीं थे उन सारी चीजों के लिए। अब हिमाचल वाला स्टूडेंट ये ना करे, आप लोगों को प्रिपेयर्ड रहना है पहले से ही कि आप लोगों को अच्छे तरीके से जो मैं चीजें बता रहा हूं आपको फॉलो करना है। अब उन्हीं सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए हमने क्वेश्चन बैंक बनाए हैं, हर सब्जेक्ट पे फ्री है वो, हर सब्जेक्ट के तकरीबन सारा मिल मिला के कुछ 400 से 500 क्वेश्चंस हैं, सब्जेक्टिव ओनली क्वेश्चंस हैं। आंसर आप अपने लिखना स्टार्ट करिए, उसको मेंटर से आप चेक करवा सकते हैं, Telegram चैनल में डाल के उसको मेंटर चेक करेंगे, आपको उसको कर सकते हैं, वहां पे जाके आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, राइट। उसके बाद एग्जाम प्रिपरेशन के लिए module चल ही रहा है, यूट्यूब पे एक फ्री क्लास हम कर ही रहे हैं, ये सब्जेक्ट हम फ्री रखेंगे ओपन जनरल फ्लो।
बाकी पैरेलल हमने फ्लूइड मैकेनिक्स स्टार्ट कर ही दिया है। उसके बाद आपका टेस्ट सीरीज, प्रैक्टिस क्वेश्चन सब कुछ हमने module में प्रोवाइड कर ही दिए हैं। लाइव क्लास स्टार्ट हो गया है, लाइव क्लास में फ्लूइड मैकेनिक्स हमने स्टार्ट किया है। अभी हम लोगों ने ये टारगेट लिया कि शुरू में हम लोग जो है वो वाटर वाले सब्जेक्ट पे फोकस रखेंगे, क्योंकि जल शक्ति मोर और लेस जो चांसेस हैं वही टॉपिक्स आपको डालेगा, सब्जेक्ट डालेगा जो उसने जल शक्ति के ग्यारह वैकेंसी वाले के ऑब्जेक्टिव के अंदर पूछे थे, वही सब्जेक्ट उसमें चांसेस हैं कि वही डालेगा। तो अभी हम लोग उसी पे फोकस है। एक बार डिटेल सिलेबस आ जाएगा तो हम अगर डिफरेंट हुआ चीज़ें तो स्ट्रेटेजी अकॉर्डिंगली चेंज कर लेंगे। योर पीडीआईसीपी की पूरी टीम है जो आप लोगों की इसका तैयारी कर रही है। जो भी आप लोगों में से इंटरेस्टेड हैं, again link is available in the description of the video, Google form. अगर आपको कोई डाउट है, मेरे से बात करना चाहते हैं, डायरेक्टली मेरे को कॉल कर सकते हैं, या डायरेक्टली लिंक भी अवेलेबल है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहां से आप डायरेक्टली वेबसाइट पे जाके ज्वाइन कर सकते हैं। इंटरव्यूज, इसमें आपका पेपर वन, पेपर टू सारे कंपोनेंट्स कवर होंगे। बाकी आप लोग ज्वाइन कर दो, क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है। Thank you and all the best.